Hello friends, welcome to my channel vba fun. और आज जो हम ये एक ट्यूटोरियल डाल रहे हैं, बेसिकली आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा था कि हम क्या करते हैं कि हमारे पास कुछ डाटा है, अब इस डाटा को हमें क्या करना है कि हमें किसी दूसरे यूजर को देना है कि इस पे वो फिल्टर करके डाटा को देखना है तो देख ले। बट एक कंडीशन ये था कि वो डाटा को जब यहाँ पे फिल्टर करे या कुछ भी अगर इसमें कोई काम करे तो जो हमारा डाटा है उसको वो चेंज ना कर पाए, वो केवल इस डाटा को फिल्टर करे बट डाटा को एडिट ना कर पाए या डिलीट ना कर पाए। तो इस तरह का मेरे पास जब क्वेश्चन आया तो मैं भी सोचा, मैंने सोचा कि इसे कैसे कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल उपाय मैंने इसके लिए निकाला है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को ये ख्याल आया होगा कि हम सीट को प्रोटेक्ट कर देते हैं तो फिर कोई चेंज नहीं कर पाएगा। लेकिन अब इशू ये था, अगर हम सीट को जाके प्रोटेक्ट कर देते हैं तब इशू ये है कि अब हम इसमें कहीं पे भी फिल्टर अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो फिर एक कुछ लोगों का ये भी कहना हो सकता है कि हम एक काम करते हैं, अनप्रोटेक्ट करते हैं, सारे सेल को हम प्रोटेक्ट कर देंगे बट इसके हेडर को जो है अनप्रोटेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे राइट क्लिक जाके फॉर्मेट सेल में जाके हम इसे लॉक हटा देते हैं। ओके, अब इसके बाद अगर हम यहाँ पे प्रोटेक्ट सीट करते हैं और ओके करते हैं तो क्या हो रहा है कि डाटा यहाँ पे ओपन तो हो गया, जहां पे हम इसे चेंज तो कर पा रहे हैं। अब हम ये सोच रहे हैं कि इसको फिल्टर कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो चलिए हमने इसे सिलेक्ट किया और हम गए डाटा में और यहाँ पे फिल्टर अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अब क्योंकि सीट लॉक है तो हम इसमें फिल्टर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इसे हम करें कैसे कि जहां पे हम इसे आसानी से फिल्टर भी कर सके और कोई हमारे डाटा को अल्टर भी ना कर सके। और एक सवाल और भी आपके मन में आएगा कि इस तरह अगर कर भी लेते हैं तो कोई भी यहाँ जाके अनप्रोटेक्ट करके डाटा को डिलीट कर देगा, तो ये भी आप कैसे रेस्ट्रिक्ट करेंगे कि वो आपके डाटा को डायरेक्टली यहाँ से अनप्रोटेक्ट नहीं कर सकता है। तो ये एक बहुत ही छोटा और पावरफुल ट्रिक है excel vba में, जहां पे हमने कोड यूज किया है मात्र तीन लाइन का। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं।
Unlock the power of VBA.
तो आइए इसको हम बनाते हैं कि इसे किस तरह यूजर फ्रेंडली बनाया जा सके और साथ में हमारे डाटा के साथ कोई Alteration भी ना कर पाए। तो देखो इसे मैं बहुत ही शॉर्ट में बताने वाला हूं क्योंकि ये बहुत ही सिंपल मेथड है इसको करने का। सबसे पहले आपको क्या करना है कि सपोज that मान लो कि यहाँ पे जितने भी डाटा है सबसे पहले इसे हमें लॉक करना है, लेकिन अगर सबको लॉक कर देंगे तो फिर वही प्रॉब्लम होगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हम केवल हेडर को अनलॉक कर देंगे। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी में जाएंगे और यहाँ से फॉर्मेट सेल पे ध्यान रहे, फॉर्मेट सेल से यहाँ पे लॉक जो है इसके प्रोटेक्शन में जब आप जाएंगे तो इसके लॉक को हटा देना है, इसे अनलॉक कर देना है। अनलॉक करके ओके कर देंगे।
अब इसके बाद क्या होगा कि अगर आप प्रोटेक्ट कर देते हैं इसे और ओके करते हैं तो आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ तो सही है, काम कर रहा है, एडिट कर रहा है, लेकिन अगर हम डाटा पे करने जा रहे हैं तो यहाँ पे ये फिल्टर हमें करने नहीं दे रहा है। तो हम डाटा को फिल्टर करेंगे कैसे? यहाँ पे हम थोड़ा सा vba Code का यूज करेंगे। कैसे करेंगे तो चलिए यहाँ हम vba editor में चलेंगे और यहाँ पे सीट वन, आप यहाँ पे देखिए हम इसमें जो काम, इसमें जो हम कोड लिखने वाले हैं वो किसमें लिखने वाले हैं, सीट इवेंट में लिखने वाले हैं। इसके लिए अलग से हमें कोई मॉड्यूल इंसर्ट करने की जरूरत नहीं है। तो इस सीट वन यहाँ पे आप देख रहे हैं क्योंकि हमारे एक्सेल सीट में केवल एक ही वर्कशीट दिख रहा है, तो यहाँ पे भी एक ही हमें दिख रहा है। तो इस पे डबल क्लिक करना है और इसमें करना है वर्कशीट, और हमें कौन से इवेंट में कोड लिखना है, तो सिलेक्शन चेंज वर्क के कोड में ही लिखना है। तो यहाँ पे देखिए कहाँ से कहाँ तक हमें सिलेक्शन लिखना है, ये देखिए हमें लिखना है ए वन से लेके और कहाँ तक, एन वन तक। तो हम यहाँ पे लिखेंगे if not intersect target comma range A one to N one is nothing then sheet one dot unprotect. यानी सीट को क्या कर रहे हैं, जैसे ही यहाँ पे हम सिलेक्ट करें तो हमारा सीट अनप्रोटेक्ट हो जाए। Else sheet one dot protect. अभी ऐसा हमने क्यों किया थोड़ा समझिए। अभी सिंपल हम यही कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, बाद में हम इसे बताएंगे कि और इसे सिक्योर कैसे करेंगे। तो अभी चलिए हम इसे क्लोज करते हैं। अब ये क्या है, अभी आप देखिए ये क्या हो रहा है, अभी आप इस किसी डाटा को सिलेक्ट कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप इस पर सिलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पे जाइए, चलिए यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं तो देखिए सिलेक्ट नहीं हो रहा है। एंड डाटा में जब हम जा रहे हैं तो यहाँ पे फिल्टर भी नहीं दिख रहा है। लेकिन सपोज that मान लीजिए कि हमने यहाँ, यहाँ पे सिलेक्ट किया, ठीक है। अब देखिए ये फिल्टर हम अप्लाई करेंगे तो ये फिल्टर अप्लाई हो गया। अब आपके मन में सवाल होगा कि जब यहाँ पे जैसे ही हम सिलेक्ट किए, क्योंकि सिलेक्ट इवेंट पे कहा था कि जैसे ही इसमें से किसी भी सेल पे हम सिलेक्ट करें तो क्या हो, हमारा सीट अनप्रोटेक्ट हो जाए। लेकिन सपोज that मान लो कि हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, हमारा सीट जो है अनप्रोटेक्ट हो गया, लेकिन किसी भी चीज को आप डिलीट करने के लिए आपको उस सेल में जाके सिलेक्ट तो करना पड़ेगा ना। और जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो ये क्या होगा, आपका सीट जो है क्या हो गया, प्रोटेक्ट हो गया। तो आप इसमें कोई एडिट नहीं कर सकते हैं। इसमें एक चीज और देखो कि अगर डायरेक्ट आप इस पे फिल्टर वाले पे क्लिक करोगे तो ये फिल्टर नहीं होगा। इसके लिए आपको क्या करना होगा, किसी भी सेल में पहले सिलेक्शन डालना होगा जिससे कि आपका सीट अनप्रोटेक्ट हो जाए। उसके बाद आप चाहें तो जो फिल्टर करना चाहते हैं आप फिल्टर कर सकते हैं यहाँ पे। अब इसके बाद एक सवाल आएगा कि इस तरह अगर हम प्रोटेक्ट अनप्रोटेक्ट करेंगे तो कोई भी यहाँ पे जाके इसे अनप्रोटेक्ट कर देगा और फिर इसे डिलीट कर देगा।
लेकिन इस चीज से बचने के लिए हमें क्या करना होगा, इस कोड में जाइए और यहाँ पे कोई पासवर्ड लगा दीजिए। तो मान लीजिए कि हमने यहाँ पे पासवर्ड कर दिया vba fun और यहाँ पे भी हमने कर दिया पासवर्ड vba fun। अब देखिए जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अभी तो नहीं होगा, यहाँ पे क्लिक कीजिए, पहले क्या हुआ, अनप्रोटेक्ट हुआ। अब दोबारा यहाँ पे जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया तो ये क्या हुआ, फिर से प्रोटेक्ट हो गया। अब अगर आप इसे अनप्रोटेक्ट करेंगे तो ये क्या कहेगा, आपसे पासवर्ड मांगेगा। तो ये काम तभी करेगा जब आप केवल यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। फिर आपके मन में सवाल ये भी आएगा कि ऐसे तो कोई भी जाके वीबीए में चेक कर, चेंज कर देगा कोड को। तो भाई इतना तो जान लो कि अगर वीबीए में इस ये भी चाहते हो कि आपका जो यूजर है वो ना देखे तो इसे भी लॉक कर दो। अब आप किसी एक्सपर्ट को दोगे, बहुत सारे वीडियो हैं कि तोड़ देते हैं, क्रैक कर देते हैं, दैट इज अनदर थिंग. वो एक अलग लेवल का है कि अगर ऑफिस में आप किसी को दोगे तो उनके पास इतना ही, हर किसी के पास इतना नॉलेज नहीं है कि वो आपके कोड को ब्रेक कर दे। तो ये एक अलग लेवल का है। लेकिन अगर आप ऑफिस में काम करते हो और आप चाहते हो कि इस तरह की चीजें हम दें जिससे कि हमारा डाटा जो है वो कोई अल्टर ना कर पाए, तो ये एक बेहतरीन उपाय है। आई होप आप लोगों को आज का ये छोटा सा ट्रिक पसंद आया होगा। इसी के साथ धन्यवाद।